दोस्तों, लोग अपना करियर बनाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं और कई बार उनको अपनी पहचान बनाने के लिए कई साल लग जाते हैं। लेकिन आज हम कुछ ऐसे बच्चों के बारे में बात करेंगे जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में बड़े बड़े दिग्गजों को पीछे छोड़ दिया है। ये बच्चे अपने फील्ड के जीनियस हैं और इनको टक्कर देने में बड़े बड़े महारथियों के पसीने छूट जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्विंसी साइमंड्स। दोस्तों, अगर आपने अपनी जिंदगी में कभी सर्फिंग ट्राई किया होगा तो आपको पता होगा कि ये खेल कितना मुश्किल होता है। आपको न केवल बोर्ड पर बैलेंस मेंटेन करना होता है बल्कि समुद्र की खतरनाक लहरों का भी ध्यान रखना होता है। लेकिन क्विंसी साइमंड्स ने केवल 6 साल की उम्र से ही सर्फिंग करना स्टार्ट कर दिया था और आज 12 साल की एज में ये लड़की वर्ल्ड के बेस्ट एथलीट के साथ कम्पीट करती है। उसकी अद्भुत टेक्निक्स की वजह से उसको फ्लाइंग स्क्वायरल यानी उड़ने वाली गिलहरी का खिताब दिया गया है। गीतांजलि राव। दोस्तों, गीतांजलि वैसे तो भारतीय मूल की बच्ची है लेकिन ये यूएस के मिशिगन सिटी में रहती है। गीतांजलि को बचपन से ही नेचुरल साइंस और इन्वेंशंस में काफी इंटरेस्ट था और वो मिशिगन के वाटर पोल्यूशन के बारे में कुछ करना चाहती थी। 12 साल की उम्र में इस लड़की ने टैकिस नाम का डिवाइस बनाया। ये डिवाइस पानी में से लेड को डिटेक्ट करता था। उसकी इन्वेंशंस के लिए 25,000 US dollar और उसको पूरी दुनिया में पहचान मिला। यूएस की बड़ी बड़ी लेबोरेटरीज ने उसके साथ कोलैबोरेशन किया और साल 2019 में उसने एक और डिवाइस बनाया जो मरीजों में दवाइयों की एडिक्शन को डिटेक्ट करता था, जिसकी वजह से टाइम्स न्यूज़पेपर ने उसको किड ऑफ the year से सम्मानित किया। एजे स्टंट्स। दोस्तों, इस 9 साल के बच्चे के स्टंट्स को देखकर पूरी दुनिया हैरान है। एजे स्टंट्स नाम का ये बच्चा 100 मीटर तक बाइक को पिछले हिस्से पर खड़ा होकर उसे चला सकता है। इस टैलेंटेड बच्चे की स्किल्स और हिम्मत को देखकर इसे अमेरिका के legendary stunt performer Robert Neville के साथ कंपेयर किया जाता है। जेलिया मैनुअल। दोस्तों, इस क्यूट सी लड़की को देखिए, ये दो बास्केट बॉल्स को इतनी आसानी से हैंडल कर रही है जैसे इन्हीं के साथ पैदा हुई हो। 2016 में जेलिया मैनुअल के पिता ने इसका वीडियो फेसबुक पर अपलोड किया था और तब से ही ये सोशल मीडिया पर काफी फेमस है। जेलिया का सपना है कि वो NBA की पहली वुमन प्लेयर बनना चाहती है। वैसिलिसा आर्माकोवा। दोस्तों, वैसिलिसा आर्माकोवा नाम की ये चैंपियन बच्ची रशिया से है। महज 7 साल की उम्र में इस बच्ची ने 3 अलग अलग खेलों में वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए हैं। ये लड़की स्नो बोटिंग और फ्री स्टाइल स्केटिंग करती है। वैसिलिसा ने स्नो बोटिंग में 450 डिग्री का स्पिन मारा और परफेक्ट 360 डिग्री का टर्न करके दिखाया। इसके साथ साथ 65 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से फ्री स्टाइल डाउनवर्ड स्केटिंग भी करी, जो इतनी कम उम्र के बच्चे के लिए नामुमकिन माना जाता है। वैसिलिसा ने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड्स महज 7 साल की उम्र में अपने नाम किए हैं। एवनिका सैडवाकसोवा। दोस्तों, 30 सेकंड्स में सबसे ज्यादा पंच मारने का रिकॉर्ड ब्रूसली जैसे किसी बड़े मार्शल आर्टिस्ट या किसी लेजेंडरी बॉक्सर के नाम नहीं है, बल्कि इस 12 साल की लड़की के नाम है, जिसने महज 8 साल की उम्र में यूएसए के एक टैलेंट शो में 30 सेकंड्स में 358 पंच मार के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। सेलेस्टी गोडिनज। आपको जानकर हैरानी होगी कि 9 साल की सेलेस्टी गोडिनज ने USA national weight lifting competition में 18 मेजर रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे।
ये छोटी चैंपियंस 75 kg की बेंच प्रेस और 65 kg barbell के साथ स्क्वाट्स कर सकती है। सेलेस्टी हफ्ते में 6 दिन वर्कआउट करती है और उसके वर्कआउट में जिम्नास्टिक और पावर लिफ्टिंग भी शामिल है। रोक्सी कोबलियुक, इस लड़की के शरीर की फ्लेक्सिबिलिटी आपको हैरान कर सकती है। दोस्तों, रोक्सी महज 13 साल की है और लंदन में रहती है। रोक्सी की मम्मी कहती है कि जिम्नास्टिक क्लासेस में जहां दूसरे बच्चे दर्द से रो पड़ते हैं, वहीं रोक्सी इन एक्सरसाइजेज को बड़ी ही आसानी से कर लेती है। अब तक रोक्सी सैकड़ों जिम्नास्टिक कंपटीशन जीत चुकी है और उसका सपना है कि वो वर्ल्ड की बेस्ट एथलीट बनना चाहती है। दोस्तों, इन बच्चों में से आपको सबसे ज्यादा किसने इंप्रेस किया, हमें कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलें।